पूजाघर मे ऐसा शिवलिंग भूलसे भी ना रखें, पूरा परिवार बर्बाद हो जाएगा। दोस्तों, देवों के देव mahadev इस समस्त संसार के कण कण में बसी हुई असीम ऊर्जा है। शिव निराकार हैं, लेकिन शिव में अतुलित ऊर्जा समाई हुई है। शिव को समझना आसान नहीं है, लेकिन शिव को जिसने समझ लिया समझो उसको परमानंद की प्राप्ति हो गई। दुनिया भर में भगवान शिव के असंख्य भक्त हैं। शिव के अनोखे रंग, रूप और असाधारण गुणों का हर कोई भक्त है और शिवजी भी अपने भक्तों पर भरपूर कृपा लुटाते हैं। अक्सर हम अपने घर में भी भगवान शिव की मूर्ति, तस्वीर या shivling अवश्य ही रखते हैं और शिव जी की पूजा आराधना भी करते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि हमारे शास्त्रों में भगवान शिव की मूर्ति या shivling को घर में रखने के कुछ नियम बताए गए हैं जिनका हमें कठोरता से पालन करना चाहिए, नहीं तो हम पर इसका विपरीत प्रभाव भी पड़ सकता है। तो चलिए जान लेते हैं कि वो कौन-कौन से नियम हैं जिनका हमें कठोरता से पालन करना चाहिए। लेकिन उससे पहले एक बार कमेंट बॉक्स में हर हर mahadev अवश्य लिखें। पहला नियम, shivling कई प्रकार के होते हैं, जैसे पत्थर के, मिट्टी के, शीशे के, किसी धातु के, स्फटिक के, पारद के, संगमरमर के आदि। इनमें से पीतल, पारद और स्फटिक के shivling श्रेष्ठ माने गए हैं और पारद का shivling सर्वश्रेष्ठ माना गया है। नर्मदेश्वर shivling जो कि नर्मदा नदी से निकलते हैं, उन्हें भी घर में रखना उत्तम और शुभ माना जाता है। दूसरा नियम, घर में रखा हुआ shivling किसी भी धातु या पदार्थ का बना हुआ हो, लेकिन उसकी ऊंचाई तीन इंच या हमारे हाथ के अंगूठे से अधिक नहीं होनी चाहिए। इसका कारण है कि बड़े-बड़े shivling का पूजा पाठ करते समय बहुत सारे नियमों का कठोरता से पालन करना अनिवार्य होता है और साथ ही बड़े shivling के लिए पूजा स्थान भी बड़े-बड़े चाहिए। अतः घर के मंदिर में तीन इंच से अधिक बड़ा shivling स्थापित ना करें। तीसरा नियम, घर के मंदिर में shivling को स्थापित करते समय उसकी प्राण प्रतिष्ठा ना करें, केवल विधि विधान से पूजा करें और जल से अभिषेक करें। shivling की प्राण प्रतिष्ठा केवल बड़े मंदिरों में ही की जाती है। घर में रखे shivling या शिव की पिंडी पर नाग नहीं होना चाहिए और उनके साथ ही नंदी भी नहीं होने चाहिए, त्रिशूल, डमरू आदि हो सकते हैं। चौथा नियम, शिव पुराण में मनुष्य को शिवजी को पिंडी के रूप में ही स्थापित करने के लिए कहा गया है, इसलिए घर के मंदिर में शिवजी को पिंडी रूप में ही स्थापित करें, उनकी तस्वीर या मूर्ति ना रखें। हमारे सभी मुख्य मंदिरों में और सभी बारह ज्योतिर्लिंगों में शिवजी पिंड स्वरूप में ही उपस्थित हैं, यानी कि shivling के रूप में ही उपस्थित हैं। पांचवा नियम, shivling को आप घर में स्थापित करने से पहले ये बात जान लें कि शिवजी की नित्य नियम से पूजा अवश्य करें। शिव पुराण में भी ये कहा गया है कि shivling की सुबह शाम नियमानुसार पूजा करनी चाहिए और यदि किसी कारणवश पूजा रोज संभव ना हो तो कम से कम सोमवार, प्रदोष, शिवरात्रि और शिवजी के अन्य किसी विशेष दिन, साथ ही श्रावण मास में उनकी पूजा अवश्य ही करनी चाहिए। घर के मंदिर में केवल एक ही shivling होना चाहिए। एक से अधिक shivling रखने से अच्छे परिणाम नहीं मिल पाते हैं। छठवां नियम, शिवजी को जल बहुत पसंद होता है, इसलिए प्रतिदिन shivling पर जल से अभिषेक करना अत्यंत आवश्यक है। ऐसी व्यवस्था करें जिससे कि shivling पर जल की धारा या बूंद बूंद हमेशा गिरती रहे। ऐसा करने से शिवजी अत्यंत प्रसन्न होते हैं और घर में सकारात्मक वातावरण बना रहता है। शिवजी की शक्ति से घर की सारी नकारात्मक ऊर्जा नष्ट हो जाती है। सातवां नियम, shivling को हमेशा खुली जगह पर स्थापित करें, कभी भी किसी बंद या अंधेरी जगह पर ना रखें। और ये भी ध्यान रखें कि शिवजी वैरागी हैं, इसलिए इन्हें किसी भी बंधन में बांध कर रखने की कोशिश ना करें। ऐसा करना आपको संकट में डाल सकता है। आठवां नियम, शिव परिवार यानी कि पार्वती जी, गणेश जी और कार्तिकेय जी की तस्वीर या मूर्ति shivling के पास स्थापित करें। shivling को कभी भी अकेला ना छोड़ें। नियम नंबर नौ, अधिकतर लोग shivling को तुलसी के नीचे रखने की बहुत बड़ी भूल करते हैं। ऐसा बिल्कुल भी ना करें, क्योंकि शिवजी की पूजा में तुलसी पत्र का प्रयोग पूर्णतः वर्जित है। इसलिए तुलसी के पौधे के नीचे shivling रखने से अशुभ और नकारात्मक प्रभाव पड़ते हैं। दसवां नियम, shivling पर कभी भी उन वस्तुओं को अर्पित ना करें जिन्हें शिवजी ने अपने पूजन में वर्जित माना है। उन वस्तुओं में शंख, नारियल पानी, गर्म दूध, केतकी के फूल, तुलसी पत्र, सिंदूर, हल्दी, कुमकुम इत्यादि। दोस्तों, भगवान शिव वैरागी हैं और निरंकार देव हैं। इन्हें प्रसन्न करना अधिक कठिन नहीं है। वे जिस भक्त पर प्रसन्न होते हैं उसके जीवन की सारी परेशानियां दूर कर देते हैं। लेकिन हम इस बात को भी नज़रअंदाज नहीं कर सकते कि शिवजी रुष्ट भी बहुत जल्दी होते हैं और उनका क्रोध इतना भीषण हो सकता है कि हमें जीवन भर इसके परिणाम भुगतने पड़ सकते हैं। इसलिए यदि आप नियमों का पालन पूर्ण श्रद्धा और विश्वास के साथ करते हैं तभी आप अपने घर में shivling स्थापित करें, अन्यथा आप मंदिर में जाकर भी पूजा पाठ कर सकते हैं। घर में नियमित रूप से सुबह शाम शिव मंत्रों का उच्चारण करें, इससे अकाल मृत्यु और अन्य संकट दूर होते हैं, साथ ही आरोग्य एवं दीर्घायु की प्राप्ति भी होती है। तो दोस्तों, यह थी वो महत्वपूर्ण बातें जो घर में shivling स्थापित करते समय अवश्य ध्यान में रखनी चाहिए। तो अगर आप भी अपने घर में shivling स्थापित करना चाहते हैं या पहले से ही आपके पूजा घर में shivling स्थित है तो इन महत्वपूर्ण बातों को जरूर ध्यान में रखें। अगर जानकारी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल के बटन को अवश्य दबाएं। धन्यवाद।